हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा सात की वर्कशीट नंबर आठ, जो कि तेरह अगस्त 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है गणित। और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है भाग के गुण। अगर हम पूर्णांकों को भाग करते हैं तो उसमें कौन-कौन से गुण यूज़ होते हैं, इस्तेमाल होते हैं, उनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है एक से भाग। अगर किसी भी पूर्णांक को एक से भाग करेंगे तो आंसर वो पूर्णांक खुद ही आएगा। जैसे कि सात को अगर हम एक से भाग करें तो सात आएगा, घटा दस को एक से भाग करें तो आंसर घटा दस ही आएगा। ठीक है, किसी भी नंबर को एक से भाग करने पे वो नंबर खुद आ जाता है। तो ये था पहला गुण। दूसरा है स्वयं से भाग। किसी नंबर को अगर उसी नंबर से अगर आप भाग करते हो तो आंसर हमेशा वन आएगा, चाहे आप हंड्रेड डिवाइड बाय हंड्रेड करो, चाहे आप माइनस में फिफ्टी नाइन डिवाइड बाय माइनस में फिफ्टी नाइन करो, सारे केस में आंसर वन ही आएगा, क्योंकि आप जिस नंबर को ले रहे हो उसी नंबर से उसे डिवाइड कर रहे हो तो आंसर हमेशा वन आएगा। थर्ड प्रॉपर्टी है यहाँ पे ज़ीरो से भाग। किसी भी नंबर को अगर आप ज़ीरो से भाग करते हो तो आंसर में आप लिखेंगे अर्थहीन, क्योंकि किसी भी नंबर को ज़ीरो ज़ीरो से भाग किया ही नहीं जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट है ज़ीरो को किसी पूर्णांक से भाग करना। ज़ीरो को किसी पूर्णांक से भाग करना, तो मतलब ज़ीरो को हम किसी भी नंबर से भाग करेंगे, फाइव से करेंगे, मान लो टेन से कर रहे हैं, या फिर ज़ीरो को हम भाग कर रहे हैं माइनस में थर्टीन से कर रहे हैं, तो हर केस में आंसर ज़ीरो ही आएगा। यानी ज़ीरो को किसी भी नंबर से भाग करने पे आंसर हमेशा हमारा ज़ीरो ही रहता है। ठीक है, इसके बाद है संवृत नियम। संवृत नियम का मतलब है कि दो नंबर्स हम ले रहे हैं, उन्हें भाग कर रहे हैं, तो क्या हमें पूर्णांक ही मिलेंगे? जैसे हमने घटा चार को घटा दो से भाग किया तो आंसर आया दो, और अगर हमने घटा चार को भाग किया दो से तो आंसर आया माइनस दो, और ये दोनों पूर्णांक हैं। लेकिन अगर हम घटा तीन को भाग करते हैं घटा सात से तो आंसर आएगा तीन बटे सात, जो कि पूर्णांक नहीं है। इसका मतलब संवृत नियम इन भाग में नहीं यूज़ होता है। ठीक है, अगर हम क्रम विनि क्रम विनिमय नियम की बात करें तो इसका मतलब है कि अगर हम अंकों की अदला बदली करें तो आंसर सेम आना चाहिए। जैसे गुणा की का केस लेते हैं, अगर हम तीन गुणा छः लें तो आंसर कितना आएगा अठारह। अगर हम छः गुणा में तीन लें तो भी आंसर आएगा अठारह। लेकिन अगर हम भाग के केस में लें तीन भाग छः तो आंसर आएगा एक बटे में दो। अगर छः भाग तीन आंसर लेते हैं तो आंसर आएगा दो। क्या ये दोनों आंसर सेम है? नहीं, ये अलग-अलग हैं। इसका मतलब भाग में क्रम विनिमय नियम नहीं लगता है। ठीक है, तीसरा हम देखते हैं साहचर्य नियम। साहचर्य नियम मतलब हम तीन नंबर्स ले रहे हैं, जैसे कि ये तीन नंबर हैं, इनको भाग करने पे आंसर आएगा माइनस टू।
और अगर हम ये तीन नियम ले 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 रहे हैं, मतलब नंबर तो ये तीन ही है, बस क्रम अलग अलग आ रहा है। पहले हम घटा आठ को भाग कर रहे हैं दो से, तो आंसर आ जाएगा घटा चार। फिर उसको हम भाग कर रहे हैं घटा दो से, तो आंसर आ रहा है दो। ठीक है, पर अगर हम इसका क्रम चेंज कर देते हैं, यानी पहले इन दोनों को भाग करें फिर लास्ट में इससे भाग करें, तो आंसर हमारा अलग आएगा। तो इस केस में हम ये देखेंगे कि साहचर्य नियम भी इसमें भाग के केस में एप्लीकेबल नहीं होते हैं। ठीक है, जब हम गुणा करते हैं तो ये तीनों नियम उसमें लगते हैं, लेकिन भाग के केस में ये तीनों ही नियम नहीं लगते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। पहले नियम में क्या था कि हमने दो नंबर लिए, दोनों को अगर भाग करें, दो पूर्णांक नंबर हैं, भाग करने के बाद जो नंबर आ रहा है वो भी पूर्णांक आना चाहिए, जबकि हमने देखा कि कुछ केस में पूर्णांक आता है और कुछ केस में पूर्णांक नहीं आता है, तो पहला नियम नहीं लगेगा। क्रम विनिमय हमने हमने देखा कि नंबर को आगे पीछे करने से आंसर अलग आ जाता है, तो क्रम विनिमय भी नहीं लग रहा है। और साहचर्य में अगर हम किसी दो नंबर को पहले लेके तीसरा नंबर बाद में लें तो भी आंसर अलग अलग आता है, तो इस केस में भी हम देखेंगे कि साहचर्य का नियम नहीं लगेगा। तो ये कंप्लीट हो गया। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। इसमें पूछ रखा है कि तालिका को पूरा करो। यहाँ कथन एक है, यहाँ कथन दो है और यहाँ हमें बताना है कि पूर्णांकों के भाग के समय कौन सा गुण लग रहा है। पहला है पाँच को हम किस नंबर से भाग करें कि एक आ जाए, तो पाँच से ही करेंगे। दूसरा है घटा पंद्रह को घटा पंद्रह से ही भाग किया जा रहा है, तो आंसर कितना आएगा, वन आएगा। तो इस केस में कौन सा नियम लग रहा है, तो यहाँ पे लग रहा है स्वयं से भाग। तो आप पहले में लिख देंगे यहाँ पे स्वयं से भाग। अगला है zero divide by seven, zero answer आएगा। यहाँ पे भी zero divide by eight, zero आएगा। तो यहाँ पे कौन सा नियम लग रहा है, यहाँ पे लग रहा है ज़ीरो को किसी पूर्णांक से भाग करना। अब तीसरा है यहाँ पे घटा पच्चीस को हम भाग कर रहे हैं एक से, तो आंसर घटा पच्चीस ही आएगा। यहाँ पे हम सत्रह को भाग करेंगे एक से, तो आंसर सत्रह ही आएगा। इसका मतलब यहाँ पे कौन सा नियम लग रहा है, एक से भाग, यानी कि ये वाला नियम लगेगा। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं लास्ट वाला, सेकंड लास्ट वाला, घटा सौ को भाग कर रहे हैं एक से, तो आंसर घटा सौ ही आएगा। यहाँ पे घटा पैंतालीस को भाग करेंगे एक से, तो आंसर घटा पैंतालीस ही आएगा। और यहाँ पे भी जो नियम लगेगा वो पिछला वाला ही लगेगा, यानी कि एक से भाग। अगला है 125 को अगर हम ज़ीरो से भाग करेंगे तो अर्थहीन आएगा। सेम ऐसे घटा पैंसठ को ज़ीरो से भाग करेंगे तो यहाँ पे जो आंसर है उसमें हम लिखेंगे अर्थहीन, क्योंकि कोई भी नंबर ज़ीरो से भाग नहीं होता है। तो यहाँ पे कौन सा नियम यूज़ किया जा रहा है, यहाँ पे है ज़ीरो से भाग। तो पहला प्रश्न तो हो गया। अब हम देखते हैं दूसरा प्रश्न।
दूसरे प्रश्न में हमें कह रखा है कि हंड्रेड को किस नंबर से डिवाइड करें कि आंसर आ जाएगा फिफ्टी। तो अगर हम माइनस टू से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा फिफ्टी। सेकंड में हमें क्या रखा है, देखो ये है छब्बीस, इसको हम भाग कर रहे हैं घटा तेरह से, फिर बीच में है जमा का निशान, फिर हम घटा पंद्रह को भाग कर रहे हैं घटा पाँच से, ये आ जाएगा घटा दो, जमा में इसको इससे भाग करेंगे आएगा तीन और घटा से घटा कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरीके से आंसर बचेगा वन, यानी सेकंड क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा वन। ठीक है, अब हम देखते हैं थर्ड पार्ट। पचास को किस नंबर से भाग करें कि आंसर घटा एक आ जाए। तो इसको अगर हम घटा पचास से भाग करेंगे तो आंसर आ जाएगा घटा एक। अब फोर्थ पार्ट है, फोर्थ पार्ट में देखो पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। घटा एक सौ एक जमा में एक, ये आ जाएगा घटा में सौ, फिर बीच में भाग का निशान है, उसके बाद यहाँ पे है दो नंबर हैं, दोनों घटा में हैं तो दोनों को जोड़ देंगे, लेकिन आंसर घटा में ही आएगा, तो घटा सौ आ जाएगा इसका भी आंसर। अब घटा सौ को अगर आप घटा सौ से ही डिवाइड करोगे तो आंसर कितना आएगा वन, यानी फोर्थ क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा एक। अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न, जिसमें कहा हुआ है एक ऑनलाइन टेस्ट में प्रश्न के सही उत्तर देने पे आपको जमा में तीन अंक मिलेंगे और गलत उत्तर देने के लिए आपको घटा में दो अंक मिल जाते हैं। तो राजीव ने बीस अंक अर्जित किए हैं इस टेस्ट में और उसने बारह प्रश्न सही किए थे। तो बारह प्रश्न सही किए तो इसका मतलब इसको कितने नंबर मिल गए, बारह तिया छत्तीस। अब इसे कितने प्रश्न गलत करने होंगे कि टोटल इसका रिजल्ट है वो बीस आए। अब छत्तीस में से अगर हम सोलह नंबर को घटाएं तब बीस आएगा। इसका मतलब गलत किए हुए प्रश्न कम से कम आठ होने चाहिए, तभी आठ दूनी सोलह आ पाएगा, घटा में सोलह, और इसके नंबर बीस बन पाएंगे। तो इसका मतलब रवि ने आठ प्रश्न गलत किए हैं तब जाके उसके नंबर बने हैं बीस। तो ये थी हमारी आज की मैथ्स की वर्कशीट। आई होप आपको ये वर्कशीट पूरे अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। Thank you.